आर एस साइड में रिस्टरेंट हेलो गाइज, वेलकम टू मैं वलॉग तो आज हम लोग एक नई जगह जाने वाले हैं और वो नोग पूस दिन जो गए थे तो उस दिन हम लोगों के साथ किस्कैम हो गया था इसलिए आज हम लोग फिर से दोबारा उज जगा जाने वाले हैं और वो जगह तो आप लोगो पता चल ही किया है कि वो सुमी मी पूल ता तो आज फिर से हम लोग सुमी मी पूल जाने वाले हैं अपने फ्रेंड लोगे जाते हुए आपने परेंटों के साथ होएगा तो आज हम लोग फिर से स्विमिंग पूल पहुंच चुके हैं और आप लेकिन आज उस दिन के तरह बंद नहीं है आज ओपेन है आज हम लोगों को इंटरी मिल जाएगा इसलिए आज हम लोग बहुत ज्यादा खूस है तो अभी हमारे फेले लोग टिकट कटा रहे हैं तो फिर आप चलते हैं अंदर जाकर देखते हैं क्या होता है इसलिए आप चाहे जिन्दगी है हमारे फुछ करें लोग आया है यहां पर पूरा मप्की कर रहे है हमारे यह देखें सब्सक्राइब यह देखें आप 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 सुविंग पूल के अंदर का सारा जो नजारा है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ क्योंकि हम लोग सुविंग पूल जो आये थे हम लोग फुल मस्ती करने के बाद में आप लोगों को आप सुविंग पूल के अंदर क्या सुविदा है क्या चीज है क्या कौन सा गार्डन है कौन सा फूल है और सब क्या है वो मैं आप सभी को अपने ब्लोग में दिखा देता हूँ तो चलिए चलते हैं देखते हैं क्या सा वेच यहां के सुविंग फूल में क्या सब्सक्राइब करें देखते हैं और इसके इस साइड शुमिंग फूल है देख सकते हैं यह देखिए इस साइड यहां पर आकर यह गार्डन है कितना प्यारा गार्डन है यह देखिए इस साइड यह में बेंडिंग है रिसेप्सर देख सकते हैं आप लोग यहां पर ऑफिस वगहरा है और इस साइड में रेश्टुरेंड है है बहुत ही प्यारा है जो कि देखिए के तना प्यारा व्यूज यह देखिए इस गार्डन का जो व्यूज है बहुत ही प्यारा और यह यहां पर है मैरेज स्टेज यहां पर स्टेज बनता है मैरेज हॉल भी इसको आप कह सकते हैं यहां मैरेज हॉल का बुकिंग होता है यह देखे यहां पर बनता है स्टेज और इसके जस्ट सामने जो है वह स्विंग पूल है देख सकते हैं आप लोग बहुत ही प्यारा स्विंग पूल है यह जीचो के नाम से भी जाना जाता है कियोंकि यह जीचो में है ज़े डूघनटे बिताने के बाद स्विंग पूल में हमारे घर जाने का टाइम हो चुका है पूरे दो घंटा मैंने यहां खुल मस्ति किया और भाई हो गया और उसके बाद हम लोग दो निकलते हैं घर के तुमिए अन्दर याने के बाद मैं यह बाहर निकलना नहीं चाहतेज इसलिए यहां पर security money लिया जाता है जिस परन से हम लोगों को भी security money देना पराता और वो बाहर निकलने के बाद फिर यह ticket दिखाने के बाद से सारा चीव लिखा रहता है अगर आप लोगों का हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा और अगर आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें